Hello guys, welcome to my channel Ram Technical Help. So friends, इस वीडियो के अंदर हम लोग जानेंगे कि अगर आपको आपके स्मार्ट टीवी के अंदर वाईफाई कनेक्ट करना है बट वो आपके यहाँ पर कनेक्ट नहीं हो रहा है तो आपको ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करना है, कैसे फिक्स करना है, हम लोग स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर जानने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार आए हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. ऐसी बहुत सारे वीडियोज आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, चाहे वो लैपटॉप, डेस्कटॉप, यूट्यूब या फिर किसी भी सॉफ्टवेयर में किसी भी टाइप का आपको कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा है तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर हर टाइप का वीडियो मिल जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे आपके स्मार्ट टीवी के अंदर। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर जो ये सेटिंग्स का ऑप्शन है यहाँ पर आपको आपके रिमोट से आ जाना है और यहाँ पर इसको ओपन कर लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है, थोड़ा नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर आपको एक एडिशनल सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको थोड़ा नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि नेटवर्क और and internet not network connected, आपका यहाँ पर ऐसा ही शो होता है जब आप कनेक्ट करने के लिए जाते हो। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर क्या करना है, नेटवर्क एंड इंटरनेट का जो ये ऑप्शन है यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है आपके रिमोट से। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपके सारे नेटवर्क दिख जाएंगे जो भी आपके वाईफाई हैं। आपको क्या करना है, जस्ट नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, आईपी सेटिंग, प्रॉक्सी सेटिंग्स और नॉट कनेक्टेड। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर प्रॉक्सी सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। और फ्रेंड्स आपको यहाँ पर प्रॉक्सी सेटिंग्स के अंदर नॉन और मैनुअल के जो ये दो ऑप्शन दिखेंगे आपको। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर नॉन पर जाकर आपको रिमोट से क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपका ये सेटिंग सेव हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आईपी सेटिंग्स के अंदर जाना है आपको और यहाँ पर दो ऑप्शंस मिलेंगे आपको आईपी सेटिंग्स के अंदर, डीएचसीपी और स्टैटिक। स्टैटिक मतलब अगर आपने मैनुअली कोई आईपी डाल के रखा है यहाँ पर तो आपका यहाँ पर शो हो जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर भी आपका अगर आप स्टैटिक आईपी यूज कर रहे हो, आपके जो वाईफाई यूज कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पर आपका आईपी डाल देना है जो आप इसको असाइन करना चाहते हो, ठीक है। एक तो ये तरीका हो गया कि आप यहाँ पर आईपी डालकर आपके यहाँ पर टीवी को कनेक्ट कर सकते हो। अगर आपको यहाँ पर स्टैटिक आईपी नहीं ले, ले रखा है, आपने कोई भी स्टैटिक आईपी नहीं डाला है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर डीएचसीपी का जो ये ऑप्शन है यहाँ पर ये सिलेक्ट करके आपको रिमोट से ओके कर देना है। यहाँ पर आपका ये सेटिंग सेव हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, ऊपर की तरफ जाना है, वापस से आपका ये नेटवर्क एंड इंटरनेट का जो ऑप्शन है यहाँ पर इसको क्लिक कर दीजिए।
यहाँ पर आने के बाद अगर आपका यहाँ पर इस लिस्ट के अंदर वाईफाई नहीं दिख रहा है तो आपको क्या करना है, नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर ऐड न्यू नेटवर्क का एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको, जस्ट आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। और जो आपका वाईफाई है, मान लो ए बी सी डी जो भी आपका वाईफाई का नेम है, यहाँ पर एंटर कर दीजिए। एंटर करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर जो ये एरो वाला साइन है ये यहाँ पर आपको प्रेस कर देना है। तो इससे क्या होगा, आपका जो नेटवर्क है वहाँ पर वो चला जाएगा। ठीक है, अगर आपका यहाँ पर ऑलरेडी शो हो रखा है तो आप यहाँ पर जा सकते हो। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर जो ये दो ऑप्शंस है, यहाँ पर अगर ये यहाँ पर डिसेबल्ड है तो इनको इनेबल कर लेना है, यहाँ पर इसको भी आपको इनेबल कर लेना है दोनों ऑप्शंस को। ठीक है, इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर जो आपका वाईफाई का जो यहाँ पर आइकन शो हो रहा है आपको वहाँ पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर जो भी आपका आईपी है, यहाँ पर जो भी आपका पासवर्ड है यहाँ पर एंटर कर दीजिए। मैं यहाँ पर जल्दी से पासवर्ड एंटर कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने अपना आईपी जो पासवर्ड है वाईफाई का यहाँ पर एंटर कर दिया है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर नीचे की तरफ एरो का जो ये साइन है यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। नीचे की तरफ जो ये एरो का साइन दिख रहा है आपको, यहाँ पर जस्ट जाके आपको क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर जो आपका वाईफाई है यहाँ पर कनेक्ट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर देखिए ये जो आईपी है यहाँ पर वो जो असाइन जो डी एच सी पी रखा है यहाँ पर आईपी अपने आप ले लेगा और यहाँ पर कनेक्टेड दिखा देगा आपको थोड़ी देर में। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर ये कनेक्टेड हो चुका है अब वाईफाई। तो आप ऐसे आपका प्रॉब्लम ठीक कर सकते हो आपके smart tv के अंदर। सो फ्रेंड्स I hope आप समझ गए होंगे कि अगर आपके smart tv के अंदर वाईफाई कनेक्ट नहीं हो रहा है तो आपको वो कैसे कनेक्ट करना है, कैसे प्रॉब्लम को ठीक करना है। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा है और इससे आपका प्रॉब्लम ठीक हो गया तो please subscribe my channel, video को लाइक करना, शेयर करना, बेल आइकन दबाना ना भूलेगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। Thank you so much.